Ready sound take seven action.
अरे एक बार ये जो चोर लुटेरों के पैसे विदेशी बैंकों में जमा है ना, उतने भी हम रुपए ले आए ना तो भी हिंदुस्तान के एक एक गरीब आदमी को मुफ्त में पंद्रह बीस लाख रुपए यूं ही मिल जाएगा।
कोई बात नहीं, हम तो चूतिए हैं।
ये बतवा को हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तब बतिया रहे थे जब वो देश के प्रधानमंत्री नहीं बने थे। उनके हिसाब से विदेशों में पड़ा काला धन को अगर भारत में लाया जाता ना तो लोगों को 15-20 लाख रुपए तो यूं ही मिल जाता। लेकिन मोदी जी को आठ साल हो चुके हैं, अभी तक कितना काला धन आया ये कौनों को पता नहीं है। लेकिन अभी जो खबरवा मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं ना, उसको सुन के आपके पांव तले जमीन खिसक जाएंगे।
Oh my God, oh my God.
अभी रिपोर्टवा को जरा गौर से देखिएगा, लिखा है स्विस बैंक में जमकर से भारतीयों के पैसे 50 फीसदी के उछाल के साथ जमा हुए तीस हजार करोड़।
तबीयत संभालिए आप लोग, तबीयत संभालिए आप लोग।
<laughs> ये भगवान क्या जुल्म है।
इसको कहते जो है ना लोगों को जबरदस्त मूर्ख बनाना, यानी कि जो सरकार ये वादा कर रही थी कि स्विस बैंक में जितने भी काला धन है ना उसको भारत लाया जाएगा, और अगर वो आ गया ना तो लोगों को 15-20 लाख तो यूं ही मिल जाएंगे। लेकिन देख लीजिए उलट सब पैसवा को ले जाके वहीं ठूस दिया। ये कौन सा लॉजिक है भाई?
मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए।
क्रेडिट लेना पड़ेगा चचा, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है, पिछले साल की खबर है।
अच्छा हाँ, जरा गौर कीजिएगा, किसानों की आय दुगुनी हुई हो या ना हुई हो, लेकिन रसूखदारों के पैसे स्विस बैंक में जमा कर बरसे हैं। अरे कम्मा जो है ना 2021 में हुआ है, जब देश कोरोना महामारी से जूझ रही थी, लोग हजारों किलोमीटर की दूरी को पैदल सफर कर रहे थे, यहाँ तक कि लोग अपनी नौकरियों से भी हाथ धो बैठे थे। उस वक्त पे ये रसूखदार जम के स्विस बैंक में पैसे ठूसे जा रहे थे। कहीं उनके छतवा पे मनी प्लांट तो नहीं लगा हुआ भाई, न तो इतना पैसा कैसे बरसेगा।
देश संकट में है।
अरे भैया आप लोग बैठ जाओ, जरा बैठ जाओ, कुछ नहीं होगा।
अच्छा हाँ, ये बात तो बहुत सारे लोगों को बिल्कुल हजम नहीं होगा, वो लोग कहेंगे कि एकदम बना बनाया बात है। तो भैया ये जानकारी जो है ना स्विट्जरलैंड के सेंट्रल बैंक ने खुद दिया है, बुझे।
टेंशन मत रखिए ऐसी चीजों का।
काला धन के नाम पे जो नौटंकी नाच नाचते थे वो लोग आज कहाँ है पते नहीं चलते हैं। आप लोगों को याद होगा कि किस तरीके से बाबा रामदेव काला धन को लेकर जबरदस्त आंदोलन क्या करते थे। वो कहा करते थे कि मोदी जी ही ला सकते हैं। अब वो कहाँ जाकर दुबक के बैठे हैं पते नहीं चलता है। ऐसे ऐसे लोग तो इस देश में रहते हैं भैया, अब इस देश का कल्याण कहाँ से हो सकता है?
तो शांति से जरा थोड़ी देर बैठिए और सोचिए।
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या।
वाह मोदी जी वाह, वाह वाह।